हमें आजादी के बाद भी वही इतिहास पढ़ाया जाता रहा जो गुलामी के कालखंड में साजिशन रचा गया था।
परंतु हमारे इतिहास को गौरवमय तरीके से लिखने में अब हमें कौन रोकता है? कौन रोकता है?
जब हम भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, कांग्रेस नेतृत्व कर रही थी, तब श्यामा प्रसाद मुखर्जी उनके ऊपर डंडे बरसा रहे थे। आइए लिखते हैं कि साठ रुपए की पेंशन कौन से सावरकर पा रहे थे, किन परिस्थितियों में ले रहे थे, माफीनामे किसके आए थे।
दोस्तों, आज एक कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने इतिहास को बदलने की बात की है। उनका मानना है कि इतिहास के साथ न्याय नहीं हुआ और इतिहास में कुछ महापुरुषों के साथ न्याय नहीं हुआ, लिहाजा अगर ज़रूरत पड़ी तो इतिहास बदलने से गुरेज नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर देखें लिखा है कि इतिहास गलत है तो फिर से लिख दो, असत्य गायब हो जाएगा और सत्य रह जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह ने क्योंकि फिर से नया इतिहास लिखने के बाद जरा सुन लीजिए।
आप लोग रिसर्च करिए, इन पर लिखिए और नए इतिहास की शुरुआत करिए। नया इतिहास आएगा, जो असत्य है वो अपने आप चला जाएगा। मैं कई बार सुनता हूं कि हमारे इतिहास को गलत तरीके से लिखा गया है, हमारे इतिहास को तोड़ मरोड़ कर लिखा गया है। हो सकता है वो सही हो, परंतु हमारे इतिहास को गौरवमय तरीके से लिखने में अब हमें कौन रोकता है? कौन रोकता है? हमें पुरुषार्थ करना पड़ेगा, हमें संशोधन करना पड़ेगा और हमारे इतिहास को गौरवमय तरीके से विश्व के सामने रखना पड़ेगा।
और इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो भी इतिहास पर बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने विज्ञान भवन में कल फ्राइडे को जो एक प्रोग्राम था वहां पर, वहां इतिहास से लेकर ऐतिहासिक महापुरुषों पर ही था, तो उसमें इतिहास की बात करी और उन्होंने कहा कि बहुत से लोगों का हम सब वही पढ़ते आए जो अंग्रेज़ों के या गुलामी की निशानी थी इतिहास, अब हम इतिहास को फिर से लिखेंगे और लोगों के साथ इंसाफ करेंगे।
भारत का इतिहास वीरता का है, बलिदान का है, महान परंपरा का है, लेकिन दुर्भाग्य से हमें आजादी के बाद भी वही इतिहास पढ़ाया जाता रहा जो गुलामी के कालखंड में साजिशन रचा गया था। आजादी के बाद जरूरत थी हमें गुलाम बनाने वाले विदेशियों के एजेंडे को बदला जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया।
तो इस देश में जो अब तक पढ़ के हिस्टोरियंस आगे निकले थे, गोल्ड मेडल हासिल किए, दुनिया में जो भारत का इतिहास मशहूर है वो बदल जाएगा, कुछ अलग कलर का होगा, कुछ अलग तड़के के साथ होगा। हो सकता है कि कल ये भी हो जाए कि नाथूराम गोडसे का हत्यारा महात्मा गांधी को बता दिया जाए और बता दिया जाए कि गांधी फांसी चढ़े थे, गोडसे को गोली मारी गई थी। अब इस सब पर कांग्रेस सामने आ गई है और सुरेंद्र राजपूत जो उनके प्रवक्ता हैं वो लिखते हैं, अमित शाह जी हम आपसे सहमत हैं, इतिहास सही होना चाहिए, लोगों को पता चलना चाहिए कि जब कांग्रेस देश आज़ाद कराने के लिए लड़ रही थी तब संघ और भाजपा के लोग पेंशन ले रहे थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी लीग के, यानी मुस्लिम लीग के श्यामा प्रसाद मुखर्जी, आपको पता है, जिन्होंने बीजेपी की नींव डाली थी, तब संघ के नेता थे, तब वो मुस्लिम लीग के उप मुख्यमंत्री बनकर स्वतंत्रता सेनानियों पर डंडे बरसा रहे थे। मुस्लिम लीग जो जिन्ना की पार्टी थी, उसकी सरकार जब बंगाल में बनी थी तो उसमें उप मुख्यमंत्री कौन थे? भाजपा वाले जनक संघ के, वो वहां पर ये कह रहे हैं सुरेंद्र राजपूत, सुन लीजिए।
आदरणीय अमित शाह जी, इतिहास को सही करने से किसने रोका है? आइए इतिहास को सही करते हैं और बताते हैं लोगों को श्यामा प्रसाद मुखर्जी मुस्लिम लीग के उप मुख्यमंत्री थे बंगाल में। जब हम भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, कांग्रेस नेतृत्व कर रही थी, तब श्यामा प्रसाद मुखर्जी उनके ऊपर डंडे बरसा रहे थे। आइए लिखते हैं कि साठ रुपए की पेंशन कौन से सावरकर पा रहे थे, किन परिस्थितियों में ले रहे थे, माफीनामे किसके आए थे। भगत सिंह से कोई संघ का आदमी मिलने नहीं गया, कोई हिंदू महासभा का आदमी नहीं मिलने गया। चंद्रशेखर आजाद की मुखबिरी किसने की थी? सारा इतिहास को सही लिखा जाना चाहिए। मैं आपसे सहमत हूं और मुझे उम्मीद है कि आप इतिहास को सही करवाएंगे और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में संघ के, जनसंघ के, हिंदू महासभा के और बाकी सारे आपके ऑर्गेनाइजेशन का इतिहास दुनिया के सामने आ सकेगा।
पता नहीं, मैंने बचपन में वो गाना सुना था, हम तुम दोनों जब मिल जाएंगे एक नया इतिहास बनाएंगे। किसी को पता नहीं था ये गाना प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह के लिए लिखा गया था। वो दोनों मिल चुके हैं, मिले तो हमेशा से थे, लेकिन अब पावर में इतनी है कि अब वो नया इतिहास बना सकते हैं, नया इतिहास लिख सकते हैं। लेकिन इतिहास में अगर बाबर पहला इन्वेडर था मुगल साम्राज्य का और उसके बाद के सब लोग मुगल भारतीय थे, तो क्या उन सबको गद्दार लिखा जाएगा? अकबर जिसे आज तक हम महान पढ़ते आए थे, उसे हम क्या पढ़ेंगे? और शाहजहां जो कला प्रेमी था, उसको हम क्या पढ़ेंगे? बहादुर शाह जफर जिन्होंने अपने बेटों की कुर्बानी दे दी लेकिन अंग्रेजों के सामने झुके नहीं, उन्हें हिंदू और मुसलमान, मंगल पांडे जैसे क्रांतिकारी सबने अपना नेता माना था, उन्हें इतिहास में, नए इतिहास में क्या लिखा जाएगा, यह हम सबको देखना बाकी है। लेकिन इतिहास तो इतिहास रहता है और प्रोपेगेंडा प्रोपेगेंडा, लेकिन क्या पता जो नया इतिहास आए वो बेहतर हो। देखते हैं। जय हिंद।